60 सेकंड के अंदर जानेंगे Microsoft World में Format Painter कैसे इस्तमाल करते हैं अब जैसा कि आप देख रहें यहाँ पर दो पैराग्राफ दिये हुए हैं पहले पैराग्राफ में Text, Style और Color वगर एकदम अलग है यानि कि Formatting एकदम अलग है और दूसरे वाले पैराग्राफ में Formatting एकदम अलग है अब अगर हम यह चाहते हैं कि पहले वाले पैराग्राफ की Formatting दूसरे वाले पैराग्राफ पे Copy हो जाए तो उसके लिए में क्या करना है जिस पैराग्राफ या जिस Text की Formatting आप Copy करना चाहते हैं उसके बीच में कहीं पर भी cursor ले जाकर के रख दीजे जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने बीच में cursor रख दिया ठीक है उसके बाद हमको जाना है home tab में यह रहा home tab इस पर click कर दीजे और नीचे देखिए यह है format painter का option इस पर click करिए तो आप देखेंगे यह brush जैसे sign आ गया अब जहां पर यह formatting आप copy करना चाहते हैं यानि कि दूसरे paragraph में तो बस आपको simple इसको select करते जाना है और आप देखेंगे कि formatting copy हो गई